प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यॉर फेट चमतकारी हनुमान चाली साथ बल बुद्धी बिद्या प्रदाता चाली सा हर दुख हरेंगे महाबली राम भक्त हनुमान जब हनुमान जी की किरपा मिले जब बजरंगी साथ हो तो फिर संक्त डर कैसा श्री हनुमान जी संकट मोचन हैं अतिबल्वशाली हैं शभीकुडों से संपन राम भक्त बजरंग बली हनुमान चाली सा से बहुत जल्द प्रसन्न हो जाते हैं इसका पाठ नेमित तौर पर करने से रोजगार संबंद्य समस्या नहीं होती हैं इसके पाठ करने से दामपत्त जीवन में मधूरता बनी रहती है। इसके पाठ करने से व्यक्ति के जीवन में साहस के वृध्धी होती है। दुरगम काज जगत के जेते सुगम अनुगरह तुमरे देते। दुर्गम काज कठिन से कठिन कार्य भी हनुमान जी की कृपा से हनुमान जी की महिमा से सिध्ध हो जाती है दुरात्न काल से ही इस तोड़ करपा पाने के कई तरीके हैं इन में से ही एक मार्ग है 40 का पाठ करना कि यहीं नहीं इनमें भी सबसे ज्यादा असरकारी अगर कोई चालीसा मानी जाती है तो वह है हनुमान चालीसा चालीस लाइनों वाली हनुमान चालीसा को पढ़ने से मन को शान्ति और शक्ति मिलती है देखिए हनुमान चलीसा की महिमा अप्रम पार है। हनुमान चलीसा इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें 40 चौपाईयां हैं। दोहा को नहीं गिनना है चालीस चौपाईयां इसी साह беспok oral और मुस्टा पढ़ने से विभिन कशटों से मुक्ति मिलती है कहा गया है कि और देवता चित्तन धर, हनुमत से ही सुखक रहें अर्थात हनुमान-49 पढ़ने से और किसी भी देवी देवता की पूजा करने की अवशक्ता नहीं है इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तर एल्टर तर नो यॉर फेट मन में साहत शक्ती का संचार करने वाली स्री हनुमान चालीसा पढ़ने से हनुमान जी अती प्रसन्न हो जाते हैं माननेता ये भी है कि हनुमान चालीसा की हर पंक्ती का आपना अलग महत्त और महिमा है और उसका जाप करने से उसका असर आपको किसी भी परिशानी का हल दे सकता है सबसे पहले ये जानते हैं कि आखिर क्या हुटी है चालीसा और क्यों है हन्वान चालीसा इतना चमतकारी भक्त द्वारा अपने भगवान या इस्ट को प्रशन्न करने के लिए तथा अपनी समस्याओं के निवारण के लिए सरल भाश्या में की गई प्रार्थना समय किसी भी इष्ट देव की चालीसा करने से अध्वुत् getir प्रभाव पड़ता है चालीसा है किस में चालीस लाईनन होती कि सर अलभाशा में होने के कारण इसको आसानी से पढ़ा जा सकता है सरलताश इश्वर को खुश करने का ये तरीका काफी लोगप्रिय है चालीसा के पाठ के लिए किसी खास नियम की जरूरत नहीं होती है मात्र श्रद्धा और स्वक्षता का ध्यान रख कर इसका पाठ किया जा सकता है में हनुमान 40 सबसे शक्ति साली और लोख प्रिय मानी जाती है वजरंग बली किस्तुती हनुमान 40 की रचणा तुलसी दास ने की थी शन्मान 40 हनुमान जी के क्रिपा का वग्षाद सांसान वेक्त नहीं कर सकता है कि सस्तरों में वरडट है और हनुमान 47 के लईनों को हगर वहां में पता चलता है कि इसके जब से कितने प्रकार के लाव जीवन में हो सकते हैं जैसे भूत पिचास निकट नहीं आवे महाबीर जब नाम सुना में नकारात्म कुर्जा बाहरी सक्तियां जो नकारात्म कुर्प से हमें प्रेशान कर रही है उसका भी निवार्न हो जाता है लइस तो है मैं एक इस चालीसा पाड़ से आप बजरंग बली को सरलता से प्रसंद्र कर सकते हैं पा सकते हैं और उनकी क्रिपा लेकिंन उसके पहले आपको चालीसा पाड़ का सही तरीखाया यानी प्योग भीधी बी जानना जरूरी है कूछ को यह समझते हैं कैसे पवनपुत्र हनमान के का पाठ क्रredit जी और उनके इस्ट्र स्रीराम के चित्र के स्थापना करें इसके बाद اُनके श्मक्ष जलडरा पातुर रखने कम से कम थीन से लेकर 108 बार तक 40 का पाठ करें पाठ के उपरांत उस जल को प्रसाद की तरह ग्रहन करें कि प्रयास करें कि 40 पाठ का समय रोज एक भी हो विशेश्त दशाओं में यात्रा तथा सोते समय भी 40 का पाठ किया जा सकता है हनमान चालीशा दुनिया की सब्से सरल और शक्त सालियू उस्तुति मानी जाती है। हनमान चालीशा के पाठ से इनसान लगबग सभी तरह के परिशानियों को हल कर सकता है। ववन पुद्र को खुश करना, उनका आशिरवाद हासिल करना वैसे तो बेहत सरल है। लेकिन चालीसा पार्ट के दोरान कुछ नियमों का पालन भी करना बेहत जरूरी है